असलामेकुम, I'm your chef शाहिना शुमाईल and you're watching cooking with शाहिना वीनस आश्टी टीवी आज बन रहे हैं यहां बहुती मज़दार सी रेसिपी और रेसिपी आज बन रहे हैं आज हम बनारे हैं वेजेटेबल और वेजेटेबल भी बननी जरूरी हैं अज बनारे हैं मज़दार सा बहंगी बहदार सा बहदी बहदा है और रेस बहदार सा बनाइगे तसमेज पास्ता सनय रेसितिया बैंगन जोंको रोस्ट करते हैं और रोस्ट करके ज़रा कर और पिर बनाते हम फिर अपने लेता है ते लिए जो खोता है। और आएं मैं लेकर शलती हूं आपको बने इंग्रीडियंट्स की तरह बहुता हैं यहां पर 500 ग्राम यानिके आदा किलो बैंगन यूज़ कर रही हूँ अच्छा आप देख रहे होंगे कुछ इस तरह से मेरे पास जो है वह भर बैंगन जो है वह मौझूद है असलमे मैंने क्या किया मैंने इनके साथ यह किया कि मैंने बैंगन लिए उसको चूले पर मैंने इ आपको यहां नजर आ रहा होगा तो मैं आपको बताऊंगी कि मैंने किस तरह किया था इस तरह मैंने सोचा कि एक बैंगन जो है मैं आपके साथ शेयर करूंगी किस तरह से मैंने इसका प्रॉसस किया उसके लावा मेरे पास यहां तीन अदर टेमाटर मौजूद हैं तीन अदर वाइस आपके चोड़े बड़े हो तो आप तीन ले सकते हैं आदा किलो मेंगन है मेरे पास और यहां पर मैंने आप समझते हैं अगर रेसिपी काट के थो फॉलो करते हैं तो हमने दो अदा टेमाटर लिये हैं इसके लावा हाफ केजी बेंगन मेरे पास मौझूद हैं अब आज़ते हैं में अपने स्पाइस की तरफ के इसमें हम क्या स्पाइस जालेंगे सबसे पहले यहां मेरे पास मौझूद है गरम मसाला मौझूद है इसके लावा मेरे पास यहां पर यह हल्दी मौझूद है 1-4 टी स्पून, 2 टी स्पून मैंने इसके अंदर रेट चिली पाउडर यानि के पिसी हुई लाल मिर्च ली है, ब्लैक पेपर वे ने 1 टी स्पून इसके अंदर शामिल किया है, जीरा मैंने इसके अंदर जो है वो 1 स्पून शामिल किया है, और रोस्टेड जीरा मैंने रेसिपी कार्ड में लिखा है और हमें से किस तना रोस्ट करेंगे, अगर आप यह रोस्ट पहले से करके रखा वाई तो कोई मसला नहीं है, लेकिन मैं इसको साथ साथ रोस्ट करूंगी, उसके बाद हम अपनी रेसिप इसके अंदर शामिल होगा और साथ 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 शुगर जो है मेरे पास मैं भी से नहीं बता रही हूं क्योंकि यह सैलिड की है, इसके लावा इसके अंदर अनियन जाएगी, वन चॉप्ट अनियन एक मैंने बिक साइस के अनियन दिया है, उसको फाइन चॉप कर लिया है, इसके साथ स्किप किया एगा स्लाइस बैस होति जगा मैं यह शॉप्त पयास यूज करheen है। होता ही है Gaj और उसको आप देखे लिए मैंने चॉप्ट कर लिया है बहुत जादा इसको मैंने बड़ी वेज़ेबल जालें तो आपके मुह में आती है और आपका सारा फ्लीवर खराब करती है मै सदेखे लकी है करते है और अधर वसके लिए लीनन करता है तो आप लीवाड़त है परपने जीवा करते है मैंने आप मैईनीके पासमारे मेरे क जाफ मेरे क्वेजर का गाइगा ब्लैक पेपर पास्ता सालेड में और वाइट पेपर जाएगा और सौल्ट आप अपने टेस्ट के साफ से स्तामाल कर सकते हैं और बैंगन का भड़ता मैं घी में बना रही हूँ क्योंकि घी में इसका फ्लेवर बहुत अच्छा होता है। आईल की पनिजबत आप लोगे से घी में बनाएं तो जादा मज़िदार बनेगा। अच्छा है हम अपनी कुकिंग की तरफ और सबसे पहले क्या करना है हमने सबसे पहले स्टेप मैं आपको बताऊंगी के बैंगन को मैंने किस तना से रोस्ट करा तो तो मैं आपको इसकी रोस्टिंग यहां सिखा रही हूँ। सबसे पहले हमें एक बोर्ड ले लेंगे और यह जो डन हो अब है यहां रखना है इसमें मैं कर्ट्स लगा रही हूं यह देखें आप एक इस तरह से कर्ट्स लगाया है और एक इसकी दूसरी साइड कर्ड लगाया है अचा गार्ली कलोज मैंने फाइफ टूो सिक्स डेसीपी कार्ड में लिक्केती तो वह एक आमने किस तरह यूज करें यह!? बहएंगन को कट लगाया है और मैं इस तरह से इसक के अंदर फिल कर रहू हूं और यह अगेंड भी मैं इसके अंदर इसको फिल अप किया है तका कि छायन वाला नाथ त बाता है।क chic टाय। ल liquids कर सकते हैं। आप लों के से मतनुनी का डशाती हूँ। रख्लेम लग लिए लिए टांग ले लेता हे। ताकर रोटेट गोठी करने पर धोरो पर यांजिता राहर तो रोर्टेट करने पास्ता की बयाइलन तरह जो करते है एक अपनी बया नर्म किenneón को बया है अजाते है अट्रोफ के अशोटा के लिए आपने अनी बया का ने स्टोफ को फडिया है को अब हम बฉörtेखे दो से बटार करने रहा है तो वो जाके भी हमारी यूट्यूब चैनल पर हमारी रेसिपी जो आप लोगों से देखने से मैस हो गई है वो भी जाके देख सकते हैं और अभी जो है मैंने अपना सिर्फ स्टूफ को अन किया है और मैं अब इसके इंदर सॉल्ट एड करूंगी वन टेबल स्पून मैंने सॉल्ट एड कर आए इसके अंदर सॉल्ट एड हो गया है अच्छा यहां बैंगन रोस्ट हो रहा है और गार्लिक को इसके अंदर डालने का क्या मकसद है गार्लिक को भी इसके अंदर डालने का यही मकसद है कि गार्लिक भी हमारा रोस्ट हो जाए औ इसके लावा जो है वो साथ-साथ हमारे life call numbers चल रहे हैं स्क्रीन पे आप हमें call कर सकते हैं और हमसे कर सकते हैं कोई फर्माइश और कोई बात पूछ नहीं है कोई remedy पूछ नहीं है तो आप हमसे remedy भी पूछ सकते हैं और मैंने सोचा आज मैं आप लोग के साथ एक weight loss remedy शेयर करूं और वो weight loss remedy यह है कि सबसे पहले तो हम अपना diet plan बनाएंगे एक और जब हम अपना diet plan बना लगाने का मकसद बिलकुल भी यह नहीं है कि आपने dieting करनी है आपने क्या करना है अपने जो आपकी जो मतलब गज़ा होती है सारी उसमें जो जो चीज़े होती है उनको आपने किस तरह से utilize करना है किस तरह से use करना है यो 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 बसे रहें, इक्स ख़ाने, आपने वॉटर काइशी थे लावा नहीं उसके हएं.. और उसको आपने थोड़ सा पानी बॉयल कर लेना है और वह पानी अगर आप नहार मुझ पीले तो उससे क्या होगा आपको बहुत जादा जोड़ी काम करें और उससे आपका जो एक्स्ट्रा वेट है वेट लॉस होगा लेकिन जिन हजरात को या जिन ओरतों को खवातीन को औ और अपनी रेमिडी को फॉलो कीजिए का आज़ाते हम वापस अपनी कुकिंग की तरफ और देखें यह रोस्ट हो रहा है तक्रीबन यह रोस्ट हो चुका है और बहुर अच्छे से यह रोस्ट हुआ है यह देखें इसका एक साइड हो गया है इसको मैंने शिफ्ट कर दिय लिए बिस्मिल्लाय रख्माली रहीम और यह मैंने डालती है अच्छा मैं इसको मिक्स कर लेती हूं थोड़ा साइसी स्पून से मिगले था कि अच्छे से वाई हो जाए है अच्छा मारा पास्ता बाइल और में थोड़ा सा इसमें ऐसमें कर देती हो फ्यू डॉप्स अफ अच्छा अपने बैंगन को देख लेते हम यह किस पोजिशन पाया है और यह तक्रीबन हो गया इसको बोड़ पर रखे बस इसको जस्ट पील जा रेंगे और हम आपने बैंगन के भढ़ते की रेसिपी की तरह आज़ेंगे पास्ता भी बाइल हो रहा है और यह हमारा बैंगन भी तो उस्तेट जो एसमेंगन से अ उनका फ्लीवर बहुत मज़दार होता है इतना अच्छा इनका फ्लेवर थाइबन यह बनेसबद हम जए वह काट के बैंगनों को बनाते तो उनका इनका अच्छा फ्लेवर नहीıyı होत हम आख़ीज्वें प्रेटा header तूरा साम यहां से मैप पील करूंगी इस तरह से आप कोई भी टॉंग ले सकते हैं किसी भी चीज से आप इसको पील कर सकते हैं और इसके गार्लिक को प्लीज आप में वेस्ट नी करना है इसके गार्लिक में ही हम इसको बनाएंगे बहुत अच्छी सी खुश्पू आरी है रोस्टेड बैंगन्स की अच्छा इसकी एक खासियत यह है कि यह बहुत जादा फाइरिमंद होते हैं हेल्थ के लिए बहुत अच कि अच्छी को एक बार्ण कंट्रीज में दो यह मतलब मीट के एक बराबर ने इसका बड़न के इसके पास्ते को भी देख लेते हैं अभी नहीं हुआ है इसको हम करेंगे और आजाते हैं तो बारा से इसकी पीलिंग की तरफ इसकी पील कर दिया और इसकी यह वाली जो साइट है में इसको कट कर देंगे जो रह गया है उसको भी पील कर लेते हैं ठीक तरीके से अज़ा है यह जो पीलिंग और बोड की हमें जर्वत नहीं आप अचा इसको हमने क्या करना है टॉंग की मदर थे इसको मैश कर लेना है और यह इस तरह से देखेंगे मैश कर रहे हूं इसको और जो भी हमने बिल्कुल गरम-गरम किया आपके सामने तो वो तो बहर अच्छे से मैश्ट हो गया है ठीक है जी यह हो गए हमारे डन और हम आजाते हैं इनकी कुकिंग की तरफ पान में रख रहे हूं यहां पर और पास्ता को हम चेक करेंगे पास्ता भी हमारा बॉल रहे है अच्छा मैं आपको बताया है कि मैं रोस्ट करूंगी जीरे को तो मैं किस तरीके से रोस्ट करूंगी वो मैं आपको बता देती हूं यहां पर मैं आपको कर देती हूं सोची को साथ-साथ अपने टॉमाटोस को शुथ हम गोट कोर नीट कर ले देती है है ओ कर दो है ब्रेक के बाद रेसेपी दुबारा कन्तीनु करें तो जब तक तक टाइम हो एक ब्रेक का सोलेते हैं आपने कहीं नहीं जाना ब्रेक के बाद आमें दुबारा से जॉइन करना है ब्रेक से आचोके हैं वापस अरबन रहे हैं यहां भैंगन का भरता और साथ सद हम बना रहे हैं पास्ता सेलिट और हम देख लेते हैं अपने पास्ता को कि किस हथ तक बाइल हो गया और मैंने आप लोग के सामने बैने इस अपने शचाप किया था नहीं चॉप्ट जाएं अच्छा पास्ता में भी थोड़ा सा ताइम है हम इसको मजीद पकने देंगे और साथ साथ आ जाते हैं हम अपने जीरे की तरह जिसको मैंने कहा था कि एहां रोस्टेट शामिल होगा तो वान टिबल स्पून रोस्टेट जीरा जो मेरे पास मौझूद है उसे मैं इस तरह से पैन में डाल दिया है सरफ और एकसे दो मिनट के रिए रोस्ट करूँड़ी जब मुझे इस की खुषपो आने लगीगी तो मैं स्टॉप कर जूँगी अच्छाप कर जूँगी अच्छाप नहीं अच्छाप लेख जादा ना जादा ना लौफलेमो उस पर आपने इसको रोस्ट काना स्पून कर देख जा एक तरफ से जादे जाला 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 कियो कि जीरा बहुत ज़्या हो आप जल्दी इसका कलर चेंज होता है चल कुछा डिखा सेरा हो गया हमारा रोस्ट और अब मैं इस के अंधर अनियन्स जाल दो गी और अनियन्स मैं विदाव दॉइल या घी यह कर यह दो करना है जो तरही सिस प्रख्ट श्यायक्त पहरता है, श्याद करने हैं मुझे मुझे जा हुआदा इस चाह्याया तरही है दो के आर ते जादा जा मैं अभी अजिए नेकि इसाना के दोटाता है आप प्यास को आप पूरा आप जो अंदर का प्यास अपने गुदा आप साहना.. और आपर जो जो घ्लक उसका रिमोव कर्णे दिस्कार्ट करें और भी उसको आप अर अन्डर को आप इसका डीजिक आयए stress और अपनी भी चै क्रीज़ करें करेंगे मजीद एक से दो मिनट चाप अपना कंटिनूसली चलाते रहें स्पून ऐसा नहों के ये फिर चिपके या कुछ हो तो आप इसके लिए स्पून चलाते रहें बरता ह diverse है उनके ँद्न उन्त्र प्रे तो प्रिमा εκणा उनके उर Öरुप dipping के उनके एक स्पून के से ङस्थ खशब करें तो abroad वे लोगों के डिस्कारट ना करें – उन्हें संबाल के ना रखें और बहुत सारे उसके अंदर माइनरल्स मौजूद होते हैं अच्छा ये देखें आप प्यास जो है अब वो वाइट से इसका कलर चेंज हो रहा है इसका मतलब कि ये रोस्टिंग की तरफ आ गई है और तकरीबन 70 परसंट तक ये हो चुकी है रोस्ट इसकी वाइटनिस खतम हो जाए येलो की तरफ इसकी टोन आए तो आप समझ जाए कि ये अब हमारी रोस्ट हो गई है इसको हम थोड़ा सा मजीद करेंगे एक से दो मिनट कर दो मिनटों हो जाए और हम रोस्ट कर लिया है अब हम इसमें घी एड़ करेंगे आप लोग और सार्सो का तेल जो भी यूज़ करना चाहए तो वो कर सकते मैं इसको घी में बना रही हूँ और ये मैंने खी यहां पर शामिल किया है मेरे पास घी है इसको मैं मेक्स कर रही हूँ इसमें अद्रक शामिल नहीं होगी लहसन इसके अंदर शामिल होगा और लहसन हमने किस ताना शामिल कर है वो मैंने आपको बताया है लहसन हमने इसी के साथ ही रोस्ट कर लिया था पास्ता हमारा तकरीबन बॉयल होगा जब तक हमारी प्याज हो रही है जब तक हम अपने पास्ते को देख लेते है और ये पास्ता हमारा बिल्कुर 110-110% कुक्तोगिया है मैं आपको दिखा भी दूँ ये रेखें आपी कितनी असानी से ये तूट रहा है तो हमने स्टोफ को करेंगे और इसको हम स्ट्रीन करेंगे अच्छा पास्ता बॉयल हो गया उसको मैं थंदा करने रखा है तो प्याज आप देख सकते हैं कि ये तकरीबन थोड़ा सा इसमें पिंकिश कोल्डन कलर आ जाएगा तो मैं इसको ब्राउन नी करने आपने प्यास को और ना आपने इ आपने इसको तोड़ा सा गोल्डन करना है तो मैं इसको गोल्डन करने की तरफ ही आ रहा है इसका शेट पिंकिश कोल्डन प्यास का बहुत जादा ख्याल रखें किस कुजीन में उसको समझें किस कुजीन को समझें कि आप क्या खाना बना रहें और उसमें प्यास की क्या न तो अगर वह पर्फेक्ट ब्राउनी होगी तो कोर्मे का कलर खराब हो जाता है तो इन चीजों का बहुत ख्याल रखने आप लोगों ने जो प्यास का चाहिए ता वह आचुका है पिंकिश कोल्डन इसका कलर आचुका है और मैं अब इसमें चट पर्ट से जो ये टोमाटोज मैंने चाप किये वेते ये मैं इसमें आइड कर रहे हूँ और हम इसको सॉफ्ट होने देंगे एक प्यूरी की ताना बनने देंगे तो हम इसको को करेंके रज़ें लगे एक और भीर बीघर के जलगें इसको शॉक्त रखने की आइग कि सब्सक्राइए नियु inland प्लेवर करने से पहले एक से दो मिनट के लिए टेमाटरों को सॉफ्ट करने के लिए रख दूँगी और जब तक यह सॉफ्ट होते हैं रपताक हम पानी पीते हैं एक से दो मिनट के लिए बहुत जादा नहीं जैसे यह सॉफ्ट हो गए हैं और अब हम अपनी फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम रखेंगे अच्छा अब साथ-साथ हम आज़ेते हैं फ्लेवरिंग की तरफ सबसे पहले मैं इसके अंदर हल्दी तर्मेरिक जो मेरे पास मौझूद है मैं इसमें हल्दी शामिल करें हूँ अच्छामिल करें हूँ यहां पर यहां पर यहां पर तर्फ पिसी वी लाल मिर्च उटी स्पोन और मैं इसमें शामिल करें हूँ हूँ चिली पर एंप सब्सपोन साल्ट आप अमने टेस्ट के साफ से शामिल कीजिएगा सॉल्ट मैंने स्माइट किया है वैसे वेजिटेवल्स में साल्ट कमी जाता है एकदम तेज हो जाता है तो सॉल्ट डालते वे ख्याल रखियेगा मेरे पास प्लाक पेपर मौझूदेए थोड़ा सा असमें डालूंगी आफ और हाफ तकरीवन अपने सालट के लिए लखनागी और इसके लाबबा मेरे पास वाइट पेपर है रावाइट पर एक दालूंगी और फोर तीस्पून में अपनी सेकंड रेसिपी के लिए रखूंगी अचा गरम मसाला पाउडर जोए ना डालने की वजाई है कि गरम मसाला अंड में डलता है तो इसके लिए आपका फ्लेवर जो होता है वो थोड़ा सा खराब भी कर जाता है अगर आप पहले से डाले करवाट आजाती है आपकी रेसिपी में और ब्लैकनेस आजाती है तो इसको इसको मैं थोड़ा सथ हाई फ्लेम पे भूनूंगी यह देखें आप पिलकुल एक प्यूरी की दना हमारी यह तयार हुई है और इसके साथ जो मेरे पास यह बैंगन मौजूद थे यह मैं हाई फ्लेम पे डालूंगी ठीक है लो फ्लेम पे नहीं डालूंगी मजीद में मसाले को भून रही हूं इसके मसाला अच्छे से भून और अब मैं यह ब्रिंजल अच्छे से गोल गया है और अब मैं यह ब्रिंजल जो है यह एड़ करें कितना इजी था यह बैंगन का भड़ता और स्टेप बाय स्टेप कितने हमने मज़े से जो है अपनी डिश को कम्प्लीट किया है अच्छा रेसिपी कार्ड में मैंने लिखा कहा कि हम इसमें पिसावा धनिया भी डालेंगे और वो मैंने यह नहीं डाला है अब चाहें तो वो डाल सकते हैं को बार अच्छे से मिक्स करेंगे हम अब मैं इसमें गरम मसाला शामिल कर रही हूँ गरम मसाला जो वां टी स्पून मेरे पास था मैंने वो शामिल कर दिया इसके अंदर और मैं मिक्स करूंगी अच्छे से मज़ेतार सा भेंगन का भड़ता यहां तयार हो गया है अब हम इसको हलकी आश पे कोक्त करेंगे और पानी मैं इसमें वैसे डालते नहीं है लेकिन मैं इसमें टू टेबल स्पून पानी आट कर रही हूं बहुत जादा नहीं जिए अच्छे से थोड़ी देर कोक कर ले और यह हमारा बैंगन का भड़ता यहां तकरीवर हमने इसको इसके बाद 10 मिनट साथ कोक करना है और बैंगन का भड़ता हो जाएगा रेडी और साथ-साथ आजए हैं हम अपनी सेकिन रेसिपी की तरफ और सेकिन रेसिपी मैं बन वहहां जो पिए 10 मिनट के लिए मैंने कोख करने रखड़ी हैं। एक यह जो उने रख़ दो पॉक्त जाएं। यह लुक्त आप आप उमें कॉल करते हैं। अपना प्रविद बैक देते हैं। वह अच्छा लगता है। के ज़िए यह चाहANO आज आज के एक पिसमे, उपने पता लाइम हम नहीं है। करिए लिऊ पया किने हैं कि आप लिट रहें लिए डी प् Всемति आजुए तो ठीए नहीं हम दुटने की तरा पिर YouTube है मैं अपना पास्ता भी घुटने के नहीं हम छानboy लýताता है। काले दिए अबक्रों से भी your निए निंकाल लिया है यह बॉयल हुआ है तसके घगाता। शास्टा ने यहाँ थे भड़ते को देख लया है आपने कंटिनीज चोड़ के भूल नी जाना आपने इसमें इस तरह से स्टाना से इस दिए पास्तलाना आपने इसमें इसमें पास्ताना से शाल अच्छा मैं एक दफर रेसिपी का रीकैप कर दूँ कि मैंने ये बैंगन का भर्दा किस ताना बनाया था मैंने बआंगन के भर्दे भड़ी न के भरोंते में,चर्ड क मैंने राट राट जरी के पीड लिया। मैंने लूशिपन मेनी स्ट्रेश arriv और मैंने उसको्त पाली जुफड़ किया। जुक्त इसमें तुमाट। एड़ करें और टुमाट। एड़ करने के बाद मैं भी अN אס़ोग के नमक, मीरच, पृूटीवी , जुक्तपवी, आपनली म हमारे चाहरं गार्णिक धुय। हमेशा दाले और तुमाट। एड व्यूच प्रूच के तुमाट। So don't go anywhere, we will be right back after a short break. Welcome back to our break. And we are going to make our second recipe and we are going to make our second recipe and we are going to make our second recipe pasta salad. It is made of very simple ingredients. And there is another option for you to add fruit, add potato, add potato, add potato. And if you want it, you can add vegetables and vegetables. But today I have a very simple recipe because I have made the main recipe pasta. And I have made 1 fourth cup mayonnaise. And I have made a small size because I don't like it. If you like it, you can add it. And I have chopped it in the middle. And I have chopped it in the middle. And you can try to add any fruit or vegetable in the salad. So the cutting size is a little smaller. So when you eat it, you will know that the flavor is very good. And it will be easy to eat on top. And it will be easy to eat with a spoon. First of all, I will take a spoon and a spatula. I have made a spoon too. And choose my mayonnaise. And we will set my mayonnaise using it. There I am even because of the mayonnaise. I have open the mayonnaise after a meal. Zvere alles right. We will even go out here and suggest the public湯นะคะ. और ये रेखें आप, ये बिलकुल डन है वैंगन का बरत हमारा बिलकुल तैयार है तोड़ा सा वाटर आपको पता है कि क्या थोड़ा सालड सालड बनाती हूँ यह मैं जो है वह बनाते हम उसमें वाटर एड करें यह हमने सॉस बनाई थी उसकी चया केते हैं सबसे पहले हम इसमें डालेंगे शुगर शुगर मैं डाल रही हूँ तकीबन 1 टिपल स्पून शुगर मेरे पास मौझूद है अग्जो लोग डाइट के लिए तौर पर ये सालड बना रहे हैं और खा रहे हैं तो वो शुगर स्किप कर सकते हैं अगर आप चाहें शुगर मेरे पास मौझूद है वन टी स्पून एम गोना आड़ दिस और वाइट पेपर मैं इसमें शामन किया है अब मैं इसको मिक्स करूंगी अच्छे से अगर आड़ किया है बलाइक पेपर, बाटर, शुगर एंदें हम अब शुगर को डिसॉल्फ कर रहे हैं क्योंकि मैंने फाइन शुगर नहीं लिए मैंने रॉज सुगर लिए तो वह हम डिसॉल्फ कर रहे है इस ताना से आप उसको हल कर लें डिसॉल्फ कर लें अच्छे से करें क्योंकि रॉड शूगर होती है तो फ्लीवर अच्छा नहीं आता और इसलिए में थोड़ा सब्सक्राइब हो देखें आप वाटर हमारा बिल्कुल गायब हो गया है बिल्कुल भी इसके इनर वाटर नहीं है अच्छा साथ साथ मैं इसमें जो है यह यह पास्ता मेरे पास जो मौजूद है बॉइल पास्ता है यह मैं इसमें सारा शामिल कर रही हूं ठीके मैं अच्छे से स्ट्रेंड किया वाटा पास्ता मैंने इसके अंदर आट कर दिया है। कलर बहुत जबर्दस्ता आया है इसको बन कर दिया हमने दन हो गई है अच्छा अब हमने इसके अंदर जो है वो एड कर दिया था कैप्सिकम को एड किया था एंदेन कारट इसके अंदर अनियन भी आप लोग चौप अनियन भी डाल सकते हैं अब मैंने इसके अंदर शामिल किया है कैरट को और मैं इसको मिक्स करूंगी स्पैचुले से मिक्स कर रही हूं मैं इसको आप देखें मिक्स ऐसे नहीं करना आपने इसको फोल करना है यह देखें इस तरह से आपने इसको फोल करना है यह आपने इसको अगर आप इस साहँ से मिक्स कर लेंगे तो वो कहीं पर आएगी मायोनीज भी जो हमने यह बनाई यह कहीं पर आएगी और गहीं पर नहीं आएगी तो हमने इसको फोल करना है लाइक देट छोटी छोटी से ट्रिक्स होती है है हम इसको अगर फॉलो करें तो हमारी रेसिपी बहुत अच्छी बनती है ठीक है यह रखें अब हम इसको मिक्स कर सकते हैं और यह हमारी कम्प्लीट हो गई है और हमारी वाली जो है डिश पी कम्प्लीट हो गई अब हम करेंगे इन दोनों को डिश आउट अच्छा इसको मैं ग्लास में डिश आउट कर लेती हूँ सैलेट्स मुझे हमेशा ग्लास में जो है न वो अच्छी लगती है क्योंके इसका सारा कलर जो होता है वो हमें नजर आता है क्योंके वेज़िटेबस इसमें खानी बिल्कुल बुरी नहीं लगेंगे क्योंके स्मॉल साइज की है और बच्चों क्लिए बहुत है और कितनी चटपट बनने वाली रेसिपी यह सिरब आपने पास्ता बॉयल करा एंड़ सिट यह आपने स्ताना से इसको निकाल एंखी अर यह मैंनने सिकालल impose अचा मैं एक प्लेट ले रही ऑँ और अब मैंने शाले ग्लास में निकाल एज़िए तो प्रेखने के वे बैंगन की जो फ्रेगन्स आरी एना, oh my god और आज की हमारी रेसीपी हुए हुए कम्पलीट और आज हमने बनाई थी दो रेसीपीस एक हमने बनाय था पास्ता सैलेट और साथ-साथ हमने बनाय था बैंगन का भरता I hope आपने आज की रेसीपी नज्वाइ की होगी और आपको जरूर पसंद आएगी, जरूर ट्राइ कीजिएगा और इसके साथी मुझे और मेरी टीम को दीजी इजाज़त इन्शालला कल मिलेंगे एक नए दिन और एक नए रेसीपी के साथ जबतक ले आला हाफस आपको जाज़त